News 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ पर आज मौजूद हैं कांग्रेस के कद्दावर नेता, मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम Digvijay Singh जी। सबसे पहले तो आपके स्वास्थ्य की हम हलचल जानना चाहेंगे, दर्शक भी हमारे जानना चाहते हैं, कैसे हैं आप?
ईश्वर की कृपा से, प्रभु की कृपा से ठीक हूँ। कोविड हुआ था लेकिन माइल्ड मॉडरेट था, तो होम आइसोलेशन में ही मैंने अपना इलाज करवाया और मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि मुझे अस्पताल में नहीं जाना पड़ा।
सर, आप अस्पताल नहीं गए, आपके लाखों करोड़ों चाहने वालों की दुआओं का असर है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे थे इस दौरान जो अस्पताल भी गए, पैसे भी गए और ज़्यादातर लोगों की जान भी चली गई। तो आपको क्या लगता है, सिस्टम क्या फेल हुआ है इस पूरे महामारी में, या महामारी इतनी बड़ी थी कि कोई कुछ नहीं कर सकता था?
केंद्र सरकार को जो एक जो कदम उठाने चाहिए थे, उदाहरण के लिए शुरू से बात सामने आ रही थी कि ऑक्सीजन ही के माध्यम से ही इसका ट्रीटमेंट हो सकता है और रेमडेसिविर इंजेक्शन इसके लिए आवश्यकता पड़ सकती है, लेकिन केंद्र सरकार ने ऑक्सीजन की व्यवस्था नहीं की जो उन्हें करना चाहिए थी। मैंने 16 सितंबर 2020 में ये बात राज्यसभा में उठाई थी। आईसीएमआर ने भी मई 2020 के बाद से कोई प्रोटोकॉल उन्होंने इशू नहीं किया। आज भी विवाद इस बात का चल रहा है कि हाइड्रोक्लोरोक्विन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। ये भी एक अजीब सी बात है कि जब ऑक्सीजन की आवश्यकता हमको मालूम है कि होने वाली है, उसके बाद भी मेडिकल ऑक्सीजन का निर्यात चालू रखा गया, रेमडेसिविर इंजेक्शन्स का निर्यात चालू रखा गया। जो तैयारी हमें करना चाहिए था, दुर्भाग्य है हमारा कि हम लोग उसको नहीं कर पाए। जब हमको मालूम है कि वैक्सीन हमको लगवानी है, लगानी है, तो इसका क्या उचित था कि हम लोग दूसरों को बांटते रहे। अमेरिका जैसे देश ने किसी को नहीं दी वैक्सीन जब तक कि उनके लोगों को वैक्सीन नहीं लगी। लेकिन हमारी, हमारे प्रधानमंत्री जी को अपने विश्व में अपना नाम स्थापित करने का उनका एक अलग एक भूख रहती है, उसमें व्यस्त रहे, जिसकी वजह से पूरे वैक्सीनेशन का प्रोग्राम थोड़ा गड़बड़ा गया।
Ram Mandir के चंदे को लेकर के एक पिटीशन लगती है आपकी तरफ से, और उसके बाद बीजेपी एक बार फिर से आप पर हमलावर हो जाती है कि जब भी Ram Mandir से के या उसके चंदे से जुड़ी कोई चीज़ आती है तो Digvijay Singh की ऐसी भूमिका होती है जैसे वो इसके खिलाफ हैं।
मेरी आपत्ति Ram Mandir के चंदे की नहीं है। मेरी आपत्ति है कि सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस का पालन राज्य सरकार के अधिकारियों ने नहीं किया। और ये मेरी प्रेयर है कि जो सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस हैं कम्युनल हार्मनी के लिए, कम्युनल डिस्टर्बेंसेस से निपटने के लिए, उसका पालन राज्य सरकार ने नहीं किया। आपको शायद मालूम नहीं है कि मैंने खुद ने Ram Mandir के अंदर चंदा दिया है, लेकिन Ram Mandir के चंदे के लिए क्या ज़रूरी है कि तलवारें लेके जाएं, लाठी लेकर जाएं, भड़काने वाले नारे लगाएं, दूसरे धर्मों के धर्मस्थलों पर तोड़फोड़ करें? क्या ये चंदा उगाने का तरीका यही है क्या? आपत्ति इस बात की है।
चंदा से सर एक और चीज़, पीएम कोविड रिलीफ फंड को लेकर के जो बहुत बड़ी एक अमाउंट है उसको लेकर कहा जा रहा है कि उसमें ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल नहीं है। आप मांग करते हैं कि उसे भी एक नॉर्मल तरीके के लोगों को ताकि पता चले।
निश्चित तौर पहली बात तो यह है कि जब पीएम रिलीफ फंड पहले से ही है तो अलग से पीएम केयर्स फंड बनाने की आवश्यकता क्या थी?
जी।
दूसरा, उसमें <clears throat> उसमें ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, उसमें किसी बात को छुपाने की आवश्यकता क्या है?
हम्म।
बहुत बड़े पैमाने पर वेंटिलेटर्स खरीदे गए, सब स्टैंडर्ड वेंटिलेटर खरीदे गए, बिना टेंडर बुलाए खरीदे गए, जिनका कोई वेंटिलेटर बनाने का कोई अनुभव नहीं है उन लोगों को ऑर्डर दिए गए। ये बहुत बड़ा घोटाला है, स्कैम है। अब उसके बारे में कोई जानकारी हमको नहीं मिली। आरटीआई लोगों ने लगाया, उन्होंने मना कर दिया गया। मोदी जी मूल रूप से आरटीआई कानून के खिलाफ हैं
जी।
और हमेशा आप याद रखिए कि भारतीय जनता पार्टी और संघ ये हर चीज़ गुप्त रूप से काम करते हैं। ट्रांसपेरेंसी इनके काम में कभी देखने को आपको नहीं मिलेगी, तो इसमें भी नहीं है ट्रांसपेरेंसी।
केंद्र की एक और जो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट था, महत्वाकांक्षी बात, काम की जो वादा था उनका घोषणा पत्र का, कश्मीर को लेकर। अब एक बार फिर से जम्मू कश्मीर को लेकर सुगबुगाहट है सर। सूबे को लेकर के एक बड़ा वर्ग मान रहा है कि वहाँ पर कोई बड़ा फैसला जल्दी हो सकता है जम्मू कश्मीर को लेकर के। आपको लगता है जो हो रहा है वो ठीक है, जो हुआ है 370 का हटना या जिस तरह के फैसले केंद्र ने लिए?
हमने शुरू से ही इस बात को कहा है कि कश्मीर समस्या के बारे में सबसे अच्छा बयान यदि किसी ने दिया है तो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा है। जब उनसे पूछा गया कि कश्मीर के मामले में आपको क्या कहना है, तो उन्होंने तीन बातें कही। उन्होंने कहा जमहूरियत, यानी डेमोक्रेटिक तरीके से, इंसानियत व कश्मीरियत, इस तीन तीन पहलुओं के अंदर ही हल ढूंढा जाना चाहिए। अब जिस तरह से उन्होंने फैसला लिया, वहाँ जमहूरियत थी नहीं, सारी विधानसभा भंग हो, मतलब सस्पेंशन में थी, इंसानियत का कहीं तकाजा था ही नहीं, न इंसानियत कहीं नज़र आई। और कश्मीरियत के मूल रूप पर प्रहार था। और वो सारे लोग, कश्मीर घाटी के वो सारे लोग, जिन्होंने कि भारत में रहने के लिए, कश्मीर के लिए लड़ाई लड़ी, जिन्होंने भारतीय संविधान को स्वीकार किया, चुनाव लड़े, लोकसभा में, विधानसभा में आए, नगर पालिकाओं में, पंचायत में चुनाव लड़े, उनको सबको आपने जेल में बंद कर दिया। तो वहाँ जमहूरियत बची कहाँ? इनका कहना था वहाँ से आतंकवाद समाप्त हो जाएगा। रोज हम लोग यही सुनते हैं, जितने इंसिडेंट्स हुए हैं उतने इतिहास में कभी नहीं हुए जब अब हुए हैं। इसलिए पूरे तरीके से इनकी कश्मीर नीति असफल रही है।
परिसीमन को लेकर के कवायद हो रही है वहाँ पर, अगर वो होता है तो आप इसे कैसे देखते हैं? क्या ये ठीक है क्योंकि पॉपुलेशन के रेशो के हिसाब से प्रतिनिधित्व करने का मौका जम्मू के लोगों को भी मिलना चाहिए, या आपको लगता है इसके पीछे सियासत है?
जम्मू के लोगों का कोई अधिकार नहीं छिना था पहले भी, न छिनना चाहिए। ये केवल इनके पास एक ही एजेंडा है, हिंदू मुसलमान। हर चीज़ में हिंदू मुसलमान। कोविड में भी इन्होंने हिंदू मुसलमान कर दिया था। तो इसलिए ये बिल्कुल गलत तरीका है। कश्मीर समस्या को हिंदू और मुसलमानों में बांटकर आप कश्मीर समस्या का हल नहीं निकाल सकते।
किसान आंदोलन को लेकर सर बहुत लंबा एक वक्त चल रहा है, किसान आंदोलन चल रहा है, कांग्रेस उसका समर्थन भी कर रही है, लेकिन अभी तक हल नहीं निकला है। हम देखते हैं कि आज भी लोग बैठे हुए हैं, किसान परेशान हैं और वो हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि उनकी मांगें सुन ली जाएं। आपको क्या लगता है इसकी वजह क्या है और अब किसानों को क्या स्टैंड लेना चाहिए?
ये तीनों कानून जो हैं मूल रूप से किसान विरोधी हैं। इस बात को आप समझ लेना चाहिए मिश्र जी कि ये तीनों कानून क्यों लाए गए, ताकि बड़े-बड़े इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कॉरपोरेट्स को हमारा जो प्राइमरी एग्रीकल्चर मार्केट है उसमें प्रवेश मिल जाए और उसमें वे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोक्योर कर सकें, सस्ता से सस्ता प्रोक्योर कर सकें और उस पर मुनाफा कमा सकें। और ये पूरा पूरे प्रयास इनका यही है कि बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स और मल्टीनेशनल्स को किसानों से सस्ता माल खरीदवाएं और पैसा कमवाएं। इसलिए इसका विरोध होना सही था और एमएसपी का प्रोविज़न आवश्यक था। यही कानून यदि पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी को सौंप दिया होता या सिलेक्ट कमेटी को सौंप दिया होता तो ये विवाद ही नहीं होता। जो किसान विरोध कर रहे हैं उनको बुला के हम बातचीत करा देते।
हम्म।
और यही नहीं, साथ में जो हमारे लेबर लॉज थे उनको भी इसी तरह से ऑर्डिनेंस के माध्यम से इन्होंने परिवर्तन किया। तो इस तरह से उन्होंने किसान और मजदूर को दोनों को इन ऑर्डिनेंस में समाप्त कर दिया, सहकारी आंदोलन को समाप्त कर दिया। क्योंकि राहुल गांधी जी ने ठीक कहा था कि मोदी जी की सरकार सूट बूट की सरकार है, तो पूरे तरीके से ये किसान, गरीब, मजदूर विरोधी सरकार के ये ये फैसले हैं जिनका इसमें विरोध हुआ है।
ठीक सर, महँगाई को लेकर के बहुत ज़्यादा अभी इस देश में बवाल मचा हुआ है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर मध्य प्रदेश से ही बिलोंग करते हैं। उन्होंने बयान दिया कि सरसों के तेल के दाम इसलिए बढ़ गए क्योंकि हमने तेल में मिलावट जो है उसे रोक दिया, इसकी वजह से दाम बढ़ गए हैं। कैसे लेते हैं आप इसे?
<laughs> बेचारे, मुझे दया आती है नरेंद्र सिंह तोमर जी पर। हमारे अच्छे मित्र हैं, अच्छे अच्छे भले व्यक्ति हैं और अच्छे राजनेता हैं, लेकिन मिलावट रोकने का कहीं प्रमाण तो होना चाहिए ना। कितने केसेस इन्होंने मिलावट के अदालत में पेश किए, जरा ये तो बता दें। केवल इस प्रकार से बयान देकर अपना अपनी कुर्सी बचाने के लिए वे नरेंद्र मोदी जी के बचाव में खड़े हो जाते हैं। मुझे उनसे ये उम्मीद नहीं थी।
सर, इसके अलावा मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में बयानों के बहुत दौर चले और अभी एक हाल ही में बयान हमने राकेश जी का देखा था, राकेश सिंह जी का, जिसमें वो बहुत आपत्तिजनक टिप्पणी, अली बाबा चालीस चोर जैसी टिप्पणियां करते हुए नजर आते हैं। तो क्या ये स्तर जो है अब इस इस लेवल पर पहुंच गया है कि एक साथ संविधान की रक्षा करने वाली करने की शपथ खाने वाले लोग एक दूसरे को इस तरह के उल्हाना, इस तरह की ना वो दें, उपमाएं दें?
हमेशा से हम लोगों का ये प्रयास होना चाहिए, प्रजातंत्र में भाषा का उपयोग संयमित होना चाहिए और उसमें किसी प्रकार के ऐसा बयान नहीं देना चाहिए जिससे कहीं कटुता फैले। मुझे नहीं मालूम राकेश सिंह जी ने किस संदर्भ में ये बात कही है, लेकिन उसने इन सब चीज़ों से बचना चाहिए।
जबलपुर का सर जो नकली रेमडेसिविर को लेकर आपने बयान दिया था, उस पर वो आ,
हाँ, वो तो अब बात सही है, मोखा के उनकी पार्टनरशिप है, उनकी दोस्ती है और रामदेसिविर रेमडेसिविर इंजेक्शन्स का उन्होंने व्यापार किया। गुजरात से नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन आए और इनके माध्यम से बांटे गए। ये स्वयं मध्य प्रदेश पुलिस ने कहा है और शिवराज सिंह जी नर पिशाच की इनको संज्ञा दी है।
जी।
अब नर पिशाच व्यक्ति यदि आप देखेंगे तो कलेक्टर, एसपी, एमपी, मिनिस्टर सबके साथ वो भोजन कर रहा है, पार्टी में शामिल हो रहा है और एनएसए में दूसरे लोग छः महीने के लिए भेजे जाते हैं, ये तीन महीने के लिए भेजे जाते हैं। आज तक उनका फ़ोन रिकवर नहीं हो रहा है, मोबाइल फ़ोन रिकवर नहीं हुआ मोखा जी का। कैसे हो पता पड़ेगा। पूरा का पूरा मोखा को बचाने का पूरा प्रयास है।
तो आपको लगता है इसके पीछे शासन से जुड़े लोग जिम्मेदार?
निश्चित तौर पे पूरी मेरा तो आरोप है कि इसमें पूरी हिस्सेदारी राकेश सिंह जी की है और भाजपा के लोगों की।
जी। वो चैलेंज कर रहे हैं सर, कह रहे हैं मैं सियासत छोड़ दूंगा अगर कोई लिंक दिखाते हैं तो।
मोखा से उनकी दोस्ती नहीं है। अगर मोखा से दोस्ती नहीं है और उनके उसमें कोई अपरिचित हैं तो जितने भी जानकारी मुझे जबलपुर के बारे में है, हर बार राकेश सिंह जी के साथ मोखा नज़र आते हैं। जिला कलेक्टर और जिला एसपी दोनों के साथ उनकी फ़ोटोज़ हैं। प्रशासन के एक प्रमुख रूप से जितने मुखिया हैं उनके सब इनके साथ संबंध रहे।
बीजेपी में अंदरूनी कलह को लेकर के इस इन दिनों बहुत सारी बातें हो रही हैं। सबसे पहले तो मैं रिसेंट जो घटना उसकी जिक्र करूंगा कि एक कार्यकारिणी की सूची जारी होती है, उसमें सामने जातियां लिखी होती हैं सर, और जातियां भी गलत सलत लिखी होती हैं, ये आरोप था। और दो एक दो घंटे बाद उस सूची को डिलीट कर दिया जाता है, जाति के कॉलम को हटा दिया जाता है। क्या इससे समझते हैं, लोगों को क्या मैसेज जाएगा इससे?
बीडी शर्मा जी का उतना अनुभव नहीं है जितना होना चाहिए। पहली बार वे प्रांतीय स्तर के नेतृत्व में आए हैं तो उनके पास जो टीम है उससे शायद गलती हुई हो।
लेकिन ये जो जाति का कॉलम है, इसको लेकर के पहले भी आरोप लगते रहे कि क्या सियासत में इस तरह से होना चाहिए, एक संगठन के अंदर ही जाति के आधार पर चीज़ें,
इससे बचना चाहिए।
जी। इसके अलावा एक ये भी खबर थी बीच में कि शिवराज सिंह चौहान को लेकर के उनकी एक जो एंटी लॉबी है वो सक्रिय हो गई है अचानक से, और बैठकों के दौर चले, और जब वो बैठकों के दौर होते थे तो वो बंद कमरों में छुप छुपा करके हुए। हालांकि बाद में फिर सबको आकर के ये कहना पड़ा कि शिवराज जी हमारे सीएम थे, हैं और रहेंगे। तो बिना आपके धुआं उठ रहा है क्या सर, ऐसा लग रहा है?
आज मुझे मालूम पड़ा है, कल कैबिनेट मीटिंग हुई थी।
जी।
और उस कैबिनेट मीटिंग में मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो अखबार में छपा है, नरोत्तम मिश्रा जी ने आपत्ति की एनवीडीए के कुछ प्रोजेक्ट्स के मामले में कि हमारे मंजूर शुदा प्रोजेक्ट्स के लिए हमारे पास पैसा नहीं है, तो और ये मंजूरी क्यों दी जा रही है? बात वाजिब है। और उन्होंने कहा कि मेरा डिसेंटिंग नोट लिखिए, और ये कहकर वो कैबिनेट की मीटिंग छोड़ के चले गए। कोई भी मंत्री अगर फैसले से सहमत नहीं है तो उसके सामने केवल एकमात्र विकल्प है, दो, दो, दो विकल्प है, या तो वो उस असहमति को हटाकर सहमत हो जाए
जी।
या फिर अपने पद से इस्तीफा दे दे।
हम्म।
और मुख्यमंत्री जी को भी इस बात पर ध्यान देने चाहिए कि कैबिनेट के नोट में और कैबिनेट के फैसले में कहीं डिसेंटिंग नोट नहीं लगा है आज तक, और यदि मंत्री जी उससे सहमत नहीं हैं तो फिर उनको मंत्रिमंडल में रहने का अधिकार नहीं है।
हम्म। सर, अब कांग्रेस की इंटरनल पॉलिटिक्स की बात कर लेते हैं, जिसे लेकर भी बहुत बातें हैं। अजय सिंह जी ने खुलकर कमलनाथ जी को लेकर कहा कि विंध्य के कारण हम चुनाव नहीं हारे हैं और विंध्य पर इसका दोषारोपण ठीक नहीं है। तो इस तरह की बयानबाजियां चल रही हैं, तो कांग्रेस में क्या सब कुछ ठीक है और इस तरह के बयान सार्वजनिक मंचों पर क्यों दिए जा रहे हैं?
हर राजनीतिक दल का अपना एक अनुशासन होता है और उसको अनुशासन का पालन करते रहना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को सार्वजनिक बयान देने के पहले दस बार सोचना चाहिए कि वो अनुशासन की जो सीमाएं हैं उसके बाहर तो नहीं जा रहा है, और उसी के तहत हमें अपना जो भी वक्तव्य है उसी दायरे में देना चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि कमलनाथ जी ने किस संदर्भ में बात कही और किस संदर्भ में अजय सिंह राहुल ने बात की, लेकिन इतना मैं जानता हूं कि अर्जुन सिंह जी के परिवार का और कमलनाथ जी के परिवार का बहुत ही पुराना संबंध रहा है। और यदि मैं कहूं कि अर्जुन सिंह जी ही कमलनाथ जी को मध्य प्रदेश में लेके आए, छिंदवाड़ा से उनका को चुनाव लड़वाया, तो उनके बड़े प्रगाढ़ संबंध रहे हैं। आ, मैंने पता लगाने की कोशिश की तो दोनों तरफ से ऐसी कोई बात मुझे नज़र नहीं आई कि कहीं किसी प्रकार का विवाद है।
तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस के नेतृत्व को लेकर के भी बहुत सारी चर्चाएं अटकलें हैं सर। कहा जाता है कि तीन बड़े नेता थे, सिंधिया जी तो चले गए पार्टी छोड़कर, कमलनाथ जी को हाल ही में मौका मिला लेकिन वो सत्ता संभाल नहीं पाए। अब स्वाभाविक तौर पर जनता की उम्मीद या आपके समर्थकों की उम्मीद ये होती है कि एक बार फिर से आप सक्रिय मध्य प्रदेश में होकर के वहाँ कांग्रेस आपकी लीडरशिप में चुनाव लड़े और आप एज अ सीएम वहाँ पर प्रोजेक्ट हों।
नहीं, ये देखिए, मैं मध्य प्रदेश का था, हूँ और रहूँगा।
जी।
मध्य प्रदेश में पिछले पचास साल से मैं राजनीति कर रहा हूँ
जी।
और एक यूनिफाइड मध्य प्रदेश जिसमें छत्तीसगढ़ था, वहाँ से शुरुआत होकर और 2001-2002 तक, और फिर उसके बाद छत्तीसगढ़ प्रांत अलग हुआ। मुझे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के लोगों का बेहद प्यार मिला, आशीर्वाद मिला और उसके आधार पर हम लोगों ने वहाँ काम किया। मैंने काफ़ी अपना जीवन का हिस्सा मध्य प्रदेश की सियासत में बिताया है। अब नए लोगों को लाने की आवश्यकता है, इसलिए मैं सपोर्टिंग रोल ही कर सकता हूँ, लीड रोल आज के समय में संभव नहीं है।
तो क्या Digvijay Singh अब सिर्फ किंग मेकर बनकर रहेंगे?
ना मैं किंग मेकर पहले था, ना आज हूँ, ना कभी रहूँगा, क्योंकि किंग मेकर की जितनी दुर्गति होती है इतिहास में आप देख लीजिए, उतनी और किसी व्यक्ति की नहीं होती है।
जी। <laughs> तो क्या कमलनाथ जी फिर हम माने कि उनकी लीडरशिप में ही अगला इलेक्शन होगा?
अब ये सब तो हमारी कांग्रेस पार्टी तय करती है।
कांग्रेस पार्टी के तय करने से आ रहा है कि बीजेपी बार बार आरोप लगाती है कि कांग्रेस पार्टी देश और देश, देश की दिशा क्या तय करेगी, अपना अध्यक्ष पूर्णकालिक एक तय नहीं कर पा रही है।
उन्हें क्या आपत्ति है? हमारी अध्यक्ष सोनिया गांधी हैं,
हम्म।
उनको अंशकालिक कहिए कि पूर्णकालिक कहिए, ये हमारा विवेक है, हमारी पार्टी का विवेक है, वर्किंग कमेटी का विवेक है।
सर, जैसे आपने अभी कहा कि मध्य प्रदेश में आपने एक लंबा कार्यकाल दे दिया और अब आप चाहते हैं कि नए लोगों को मौका मिले, तो ऐसे तो कांग्रेस के भी एक बहुत बड़ा वर्ग है जो ये चाहता है, तो वहाँ भी क्या नहीं होना चाहिए कि युवा पीढ़ी सामने आए और जिम्मेदारी ले?
नहीं, युवाओं को आगे आना ही चाहिए और आएंगे ही। अब ये सब चीज़ें टाइमिंग का सवाल है, कैसे क्या होना है।
आने वाले दिनों के लिए कांग्रेस किस तरह से तैयारी करेगी, क्योंकि कोविड का एक कॉल का पूरा काल गुजरा है और एक सजग विपक्ष के नाते बहुत जिम्मेदारी कांग्रेस की भी है, मध्य प्रदेश की बात करें या देश की बात करें, तो जनता के हक के लिए किस तरह से लड़ाई लड़ी जाएगी?
मैंने जीवन भर राजनीति की है विचारधारा की, और इस देश में महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू और कांग्रेस पार्टी की जो विचारधारा है उसी के रास्ते पर चल के इस देश को आगे बढ़ाया जा सकता है।
यहाँ तक कि अटल जी की सरकार भी बहुत कुछ कांग्रेस गांधी नेहरू के रास्ते पर ही चलकर उन्होंने छः साल का प्रधानमंत्री काल बिताया। पहली बार भारतीय जनता पार्टी का जो कोर है, जो आरएसएस का कोर विचारधारा है, उसको लागू करना शुरू किया नरेंद्र मोदी जी ने। और आप देख रहे हैं इन सात साल के अंदर क्या दुर्गति हुई है देश की, यहाँ की अर्थव्यवस्था की, वो आप आपके सामने है। गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है। इस डेढ़ साल के अंदर कोविड काल में वही लोग पनपे हैं जो अरब खरबपति थे। मजदूर भूखों मर रहा है, गरीब भूखों मर रहा है। इसलिए ये आप समझ लीजिए कि इस देश में लेफ्ट ऑफ सेंटर या सेंटर विचारधारा ही आगे देश को ले जा सकती है। एक्सट्रीम राइट विंग और एक्सट्रीम लेफ्ट विंग दोनों इस देश को आगे नहीं बढ़ा सकते।
सर, एक मध्य प्रदेश का और मुद्दा है जो बार बार जब भी हम डिबेट करते हैं या बीजेपी से सवाल करते हैं तो उसमें वो आपका जिक्र ला करके उस डिबेट से बचने की कोशिश करते हैं, वो है संविदा कर्मियों की लगातार हड़ताल और उनकी मांगों को लेकर जिस तरह से मध्य प्रदेश में चीज़ें चल रही हैं। वो हर बार कहते हैं व्यवस्था Digvijay Singh जी ने लागू की है और हम तो उसे चला रहे हैं और हमने बहुत बेहतर वेतनमान दिया है। जबकि अभी हम देख रहे हैं कि जूनियर डॉक्टर की हड़ताल, पैरामेडिकल स्टाफ की हड़ताल, नर्सों की हड़ताल, स्वास्थ्य संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल, बिजली कर्मचारियों की हड़ताल, इससे प्रदेश जूझ रहा है।
देखिए, मेरे कार्यकाल में हमने इस बात का प्रयास किया था कि सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाए और इसीलिए शिक्षक कर्मी और साथ में जन स्वास्थ्य रक्षकों को हमने इंसेंटिव बेस्ड प्रोग्राम्स के तहत काम करवाया था। गौ सेवक अपॉइंट किए थे ताकि हम इनको स्किल दें और वे जनता के बीच में जाके सेवा करें। शिक्षक कर्मियों की नियुक्ति के अधिकार हमने लोकल बॉडीज़ को दे दिए थे और उससे ये हो गया था कि कम से कम ये शिक्षक पढ़ाने तो जाते थे। वो डिसेंट्रलाइज फंक्शनिंग को इन्होंने बिगाड़ दिया, सेंट्रलाइज कर लिया। अब मालवा और बुंदेल और इस निमाड़ क्षेत्र के शिक्षक को अगर सिंगरौली पोस्ट किया जाएगा तो कैसे काम चलेगा? सिंगरौली के लोग कहाँ जाएंगे?
तो इसलिए जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर ही हमने नियुक्तियाँ दी थी, जिससे गांव के लड़कों को नौकरी करने का अवसर मिला था। उनकी हमने टीचर्स ट्रेनिंग के माध्यम से उनको तैयार किया। और अब आप देखेंगे जितने शिक्षक कर्मी या और या हमारे गुरुजी हमने नियुक्त किए थे, मैंने क्या, हमने क्या नियुक्त किए थे, जनता ने नियुक्त किए थे, जनप्रतिनिधि नियुक्त किए थे, उनके वजह से स्कूलों की एब्सेंटिज्म ख़त्म हो गई। नहीं तो पहले क्या होता था कि स्कूल में, में मास्टर नदारद रहते थे, पढ़ाई की बात छोड़ दीजिए। तो ये decentralise functioning versus centralise functioning का अंतर है। कांग्रेस विश्वास करती है डिसेंट्रलाइज फंक्शनिंग में और भाजपा हर चीज़ का केंद्रीकरण चाहती है, इसलिए फ़र्क है।
ठीक। अंतिम सवाल सर, आपको लगता है कि 15 साल से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बीजेपी के का चेहरा हैं, अब बीजेपी में भी अगर अभी बीजेपी है तो क्या वहाँ पर चेहरा बदलना चाहिए या ये उनका इंटरनल मैटर है और इससे फ़र्क नहीं पड़ता? क्योंकि ये कहा जाता है कि एक सिस्टम में जब एक लीडर बहुत लंबे समय तक रहता है तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं विसंगतियाँ जुड़ जाती हैं उसके साथ।
हम तो चाहते हैं शिवराज सिंह चौहान बने रहें ताकि 2023 में उनका जो चिट्ठा है, काला चिट्ठा, उसमें चार्जशीट हमारी बढ़ती चली जा रही है।
जी।
नया आदमी आएगा तो उसके लिए हमको दिक्कत होगी थोड़ी सी, इसलिए हम तो चाहते हैं शिवराज सिंह चौहान बने रहें 2023 तक।
पेन ड्राइव को लेकर के सर बैक हो गए फिर कमलनाथ जी, पहले उन्होंने कहा मेरे पास है और फिर इस तरह की बयानबाजी, आपको लगता है सर?
ऐसा है, पेन ड्राइव का तो वो हमेशा से इन्वेस्टिगेशन तो कोर्ट के मार्गदर्शन में हो रहा है और पेन ड्राइव प्रशासन के, पुलिस के पास पहले से है।
जी। हम्म।
किस संदर्भ में कमलनाथ जी ने ये बात कही मैं नहीं जानता, लेकिन पेन ड्राइव तो पुलिस के पास पहले से है।
ठीक। शुक्रिया सर News 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।